Hello everyone, this is Abhishek Chauhan. आज हम इस मैथ क्लास में 3.4 एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। इस एक्सरसाइज में हम Common Factors फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले आपको फैक्टर्स क्या होते हैं वो भी पता होना चाहिए और फैक्टर्स कैसे निकालते हैं ये भी आना चाहिए। तो इन दोनों के ही ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, वो पहले देखिए, उसके बाद कॉमन फैक्टर निकालना सीखना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, अगर आप वीडियो देख चुके हैं। Question number first, find the common factors. तो देखिए हमें नीचे चार क्वेश्चन दिए हैं, इनमें हमें Common Factors फाइंड आउट करने हैं। तो कैसे करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन में 20 एंड 28 इन दोनों के सबसे पहले आपको फैक्टर्स करने हैं। जो नंबर्स फैक्टर्स में आएंगे उनको आपको इस तरीके से लिख लेना है। अब, अब आपको दोनों में कॉमन नंबर देखने हैं जो मैच कर रहे हैं और वो आपके Common Factors कहलाएंगे। और हमारे Common Factors 20 और 28 के आए हैं 1, 2 एंड 4। ये तीनों नंबर इनमें कॉमन था। क्वेश्चन बी में आपको 15 एंड 25 के फैक्टर्स करने हैं। तो देखिए फैक्टर सबसे पहले हमें करना पड़ेगा। तो देखिए जैसे मैंने ऊपर आपको फैक्टर्स करके दिखा दिया है 15 का एंड 25 का। तो देखिए फैक्टर्स में हमारे ये नंबर्स आए। अब इनको एक एक बार हमें इस तरीके से लिख लेंगे। 15 के फैक्टर्स जैसे हमारे आए हैं 1, 3, 5 एंड 15 एंड 25 के फैक्टर्स आए हैं 1, 5 एंड 25। अब इन दोनों में हमें कॉमन ढूंढना है। 1 दोनों में कॉमन है एंड 5 दोनों में कॉमन है, तो इसलिए ये कॉमन फैक्टर कहलाएंगे 15 एंड 25 के। अब इसी तरह से करते हुए आपको सी और डी क्वेश्चन भी करना है। क्वेश्चन सी में आपको 35 और 50 के फैक्टर्स निकालने हैं। तो देखिए 35 के फैक्टर्स होंगे 1, 5, 7 एंड 35। 50 के फैक्टर्स होंगे 1, 2, 5, 10, 25 एंड 50। तो देखिए इन दोनों में या कोई भी नंबर हो, सब में 1 कॉमन होता ही है। 1 सबको डिवाइड करता है, तो 1 यूनिवर्सल है, एक तरीके से सबका फैक्टर है। एंड अब इसमें दूसरा नंबर जो है कॉमन वो है 5, दोनों में कॉमन आ रहा है, तो इसलिए ये दोनों नंबर आपके Common Factors हैं 35 एंड 50 के। डी क्वेश्चन है लास्ट, वो भी देख लेते हैं। 56 एंड 120 के फैक्टर्स निकालने होंगे हमें भी इसमें। तो देखिए 56 के फैक्टर्स ये रहे सारे के सारे एंड 120 के ये रहे फैक्टर्स। अब इसमें कॉमन है 1, 2, 4 एंड 8, ये चार नंबर 56 एंड 120 में कॉमन है, तो ये Common Factors होंगे इन दोनों नंबर्स के।
क्वेश्चन नंबर टू है फाइंड common factors में भी Common Factors पता करने हैं, लेकिन इस बार तीन नंबर्स आपको दे रखे हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन फोर एट एंड ट्वेल्व, इनके आप फैक्टर्स निकाल लीजिए जो कि बहुत ही आसान है। फैक्टर्स निकालने के बाद आप देखिए कॉमन नंबर्स कौन कौन से हैं। देखिए वन तो कॉमन दिख ही रहा है, टू तीनों में कॉमन है एंड फोर ये भी तीनों में कॉमन है। तो ये तीनों नंबर इस फोर एट एंड ट्वेल्व के Common Factors हैं। तो इसी तरह सिंपली करते हुए बी क्वेश्चन को देखते हैं। उसी तरह से करते हुए फाइव, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फाइव के हमें फैक्टर्स कर लेने हैं। ये करने के बाद कॉमन देखिए वन जो तीनों में कॉमन है ही, और फाइव ये भी तीनों में कॉमन है, तो ये दोनों नंबर्स फाइव, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फाइव के Common Factors हैं। फैक्टर्स कैसे करने हैं, क्या तरीका है, होते क्या हैं, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिए, फिर अच्छी तरीके से इस एक्सरसाइज को करना। Okay, thank you and good bye, take care.